दोस्तों नमस्कार। आज हम media और culture पे बात करेंगे और अगर आप UGC-NET की तैयारी गंभीरता से कर रहे हैं तो आपको यह विषय, यह कंसेप्ट बहुत मददगार होगी। और यकीन मानिए, आप तथ्य तो पढ़ सकते हैं, फैक्ट कहीं से पढ़ सकते हैं, लेकिन कंसेप्ट आपको बहुत कम जगह मिलता है। तो अगर media और culture के कंसेप्ट को समझना होगा कि कैसे दोनों जुड़ी हुई है और media कैसे culture को प्रभावित करता है, तो वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहिएगा। अब आते हैं अपने विषय पर। देखिए, culture का कई एस्पेक्ट है। Try to understand first that what are the aspect of culture. Culture का एक पार्ट जो है वह, अगर हम शुरुआत से बात करें तो इतिहास का पार्ट है, यानी culture में कुछ साहित्य होते हैं, कुछ गाने होते हैं, कुछ फिल्में होती हैं, कुछ बातें होते हैं, कुछ कहानी होती है। वह culture का इतिहास निर्माण करते हैं और उस इतिहास का प्रयोजन यह होता है कि वह culture को एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में पहुंचाने का काम करता है। मैंने क्या बोला, ट्राई टू अंडरस्टैंड। यानी जो बच्चा छोटा है वह कहानियां, किताबें, गाने, फिल्में देखकर यह पता करेगा कि हमारे पिछले culture वाले किस तरह की कहानी पढ़ते थे, किस तरह के गाने सुनते थे, किस तरह के फिल्में देखते थे। यह ठीक इसी प्रकार से है जैसे हम लोग शोले फिल्म देखकर यह पता कर लेते हैं कि सत्तर के दशक में कैसी फिल्में बनती थी, तो वो हमारा इतिहास है। तो culture का एक ट्रेट इतिहास है। ट्विंकल ट्विंकल स्टार जो पोएम है वो हमारे बच्चे भी पढ़े होंगे, हम भी पढ़े हैं और हमारे आने वाले जनरेशन भी पढ़े। इस तरह से बहुत सारी कहानियां। तो एक ऐतिहासिक पक्ष है culture का, एक वर्तमान पक्ष है जो करंट चल रहा है, उसमें पॉपुलर culture भी होता है, रैप, गाने, खान पान, जिस तरह मोमो, चाइनीज फूड, चाउमीन, ये सब पॉपुलर culture में है जो कि बहुत तेज़ी से फैलता है और बहुत तेज़ी से उसका आदमी कंजम्पशन करता है। और इसके अलावा जो पहनावा है, बोलचाल है, ये सब जो है culture का वर्तमान का पार्ट है। तो एक इतिहास हुआ, एक वर्तमान हुआ, और एक जो culture का पार्ट है वह उसके रास्ते जो है भविष्य की ओर जाते हैं, जिसमें लक्ष्य है, aspiration है, सोच है, महत्वाकांक्षा है, कुछ बनने का, कुछ पाने का जो जुनून है, यह भी culture का पार्ट है। अब आदमी जिस समाज में है, जिस जगह पे है, जिस समय में है, उससे culture प्रभावित होती है। आपको पता है, अगर आप इंडिया में हैं तो आप खास तरह के खाना खाएंगे, खास तरह के फिल्में देखेंगे, खास तरह की बोली बोलेंगे। आप अमेरिका में हैं तो उसी तरह से आपका होगा। यानी स्थान से culture पे बहुत असर होता है। अब आते हैं media पे। अब देखिए, media बताता है, आपको मैंने बताया कि culture का ऐतिहासिक पार्ट, अब उस पे media कैसे असर डालता है यह समझिए। मैंने फिल्म की बात की, मैंने गाने की बात की, मैंने पोएम की बात की, और मैं ये बताऊं कि इसके द्वारा culture एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन तक ट्रांसफर होता है। यानी 90 के दशक की जो फिल्में देखेंगे वो जानेंगे कि हमारे पापा मम्मी जो थे वह DDLJ या इस तरह के फिल्में देखकर रोमांस करना सीखे। जो शोले को देखेगा या उस दौर की फिल्मों को देखेगा उसे यह पता तो चल ही जाएगा कि उस दौर में डकैती बहुत होती थी। तो उसमें फिल्म भी आ गई, साहित्य भी आ गई, कहानियां भी आ गई। प्रेमचंद को आप पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा। तो इतिहास जो culture का ऐतिहासिक पक्ष है वह culture को एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन तक ना सिर्फ ट्रांसफर करता है बल्कि बताता है, व्यवहारिकता भी बताता है, एक तुलना के लिए आधार देता है कि जो culture अभी वर्तमान जनरेशन में है वह पिछले जनरेशन से अच्छा है या बुरा है या कितना एडवांस है या कितना पिछड़ा है। तो पूरी culture की अगर किसी को स्टडी करनी है, समझनी है कि वर्तमान का culture कैसा था, तो उसे इतिहास में जाना होगा। और इतिहास के लिए फिर आपको वही फिल्म, गाने, कहानी, खिस्से, किताबों में जाना होगा। और ये सब media है, मास media का फॉर्म है। यानी कि मास media में किताबें आती हैं, मैगजीन आते हैं, फिल्म आते हैं, गाने आते हैं और संगीत आते हैं। ये सारे मास media के फॉर्म हैं। और आपको पता है media के चार फॉर्म होते हैं, interpersonal, intrapersonal, group and mass. तो मास कम्युनिकेशन का सारा जो पक्ष है वह वर्तमान पे भी हावी है और इतिहास बनाने का भी काम करता है। आज जो फिल्में बन रही है वह कल इतिहास हो जाएंगी, जो अखबार आज निकल रहा है वह इतिहास में दर्ज होता जाएगा। तो जो media है उसका प्रभाव culture के इतिहास बनाने में भी है। This is the thing which I am describing right now.
और वर्तमान पे भी है, हमारे फैशन पे है, हमारी बोलचाल पर है, जो इंग्लिश culture चल रहा है ना, हिंदी इंग्लिश मिक्स करके हम लोग बोलते हैं, जो टेक्स्ट चल रहा है, जो स्माइली चल रहा है, जो कमेंट का चल रहा है, जो सोशल media पे वायरलिटी का culture है, वह सारा वर्तमान culture का वर्तमान पक्ष है। यानी हम लोगों को देखते हैं, उनके भाषाओं को सीखते हैं कि कैसा स्माइली में बात किया जाता है, कैसे टेम्पलेट में बात किया जाता है, और हम फिर उसको प्रयोग में भी लाते हैं। तो यह culture का वर्तमान पक्ष है और इसमें भी वही चीजें होंगी जो इतिहास बनाती हैं, यानी इसमें भी फिल्म होगा, इसमें भी टेलीविजन होगा, इसमें भी म्यूजिक होगा, इसमें भी आपकी किताबें होंगी। और फिल्म देखकर, टेलीविजन देखकर, किताबें पढ़कर हम लोग सीखते हैं कैसे बोलना है, बॉडी लैंग्वेज हमारा कैसे हो, किस तरह के कपड़े पहनना है, किस तरह के वस्तुओं का प्रयोग करना है, कैसे करना है। We learn all this thing by observing the mass media content. And what is mass media content? All the films, all the television, all the video content, all the audio content, all the things. These are the mass media content, and we observe this mass media content, and on the basis of our observation we used to follow these things. तो culture का एक वर्तमान का पक्ष है जो प्रेजेंट फॉर्म है, उससे हम सीखते हैं। और आपको मैंने बताया कि culture का एक जो ट्रेट है वह भविष्य की ओर लेके जाता है। भविष्य की ओर यानी जो आने वाला कल है, यानी हमारा एस्पिरेशन, हमारी महत्वाकांक्षा, हमारी अपेक्षाएं, हमारी संकल्पना, हमारी सोच, हमारी प्रवृत्ति, हमारी हैबिट, ये सब जो पक्ष है वो भविष्य की ओर लेके जाता है और इसको भी मास media बखूबी तय करता है। मास media बताता है आपको, क्योंकि media के तीन जो इंपॉर्टेंट उद्देश्य है, क्या-क्या उद्देश्य है? To inform, to educate and to entertain. और इसके द्वारा media आपको बताता है कि किस तरह के आपको पैसे लेना है, किस तरह के जॉब करना है, आपको इन्फॉर्म करता है, जिससे आपकी सोशल स्टेटस अच्छी होगी। तो आपको इन्फॉर्म करता है, आप उसी तरह के एस्पिरेशन रखते हैं। Media आपको एक तुलनात्मक भी आइडिया देता है, कंपेटिटिव यानी कंपैरिजन करके आपको बताता है कि किस सेक्टर की डिमांड ज़्यादा है, इंफॉर्मेशन देता है। समाज में किस जॉब की रुतबा है, किस तरीके से तैयारी करें कि जल्दी से जल्दी आपको सफलता मिले। अगर इंग्लिश बोलना है तो सबसे अच्छा आप कहाँ से बोल सकते हैं, कहाँ से सीख सकते हैं। तो media आपको इंफॉर्मेशन देता है, नॉलेज देता है, साथ ही इंटरटेन भी करता है, और यह सब चीज़ हमारे भविष्य से जोड़ता है। हम जिस तरह की फिल्में देखते हैं हम उसी तरह के किरदार भविष्य में बनना चाहते हैं। फिल्मों में अगर हीरो रॉयल्स रॉयल से उतरता है या मर्सिडीज से निकल उतरता है तो हम भी चाहते हैं कि भविष्य में हम भी मर्सिडीज से उतरे।
गाने में अगर कोई रैपर ब्रांडेड जूता पहनता है, ब्रांडेड घड़ी पहनता है, तो हम भी चाहते हैं कि हम भी ब्रांडेड जूता, ब्रांडेड घड़ी पहने। तो एस्पिरेशन का, सोच का, महत्वाकांक्षा का, कितने लोगों ने लक्ष्य फिल्म देखकर सोचा होगा कुछ कर ले, कितने लोगों ने इस तरह के गाने सोचकर सोचा होगा कि उसकी भी महबूबा ऐसी होगी। खान पान का, अगर हीरो रेस्टोरेंट में खाता है तो हम लोग के भी मन में होता है कि कल जाके हम लोग रेस्टोरेंट में खाएंगे या चलो प्लान करते हैं। तो खान पान से लेकर व्यवहार, body language, gesture, eye contact, hair style, ये सारा जो culture का पार्ट है वो वर्तमान में भी है और उसका भविष्य में भी है कि कल जाके मेरा बॉडी लैंग्वेज ये होगा, मैं ऐसे जिम में बॉडी culture बनाऊंगा, जिम में ट्रेनिंग लूंगा, दो महीने के अंदर मेरी बॉडी ऐसी होगी, मैं इंग्लिश सीखूंगा और ये दो महीने में मैं ऐसे फराटेदार इंग्लिश बोलूंगा। So this are the future trait of the culture and this is also been impact by the media. Media इसको भी प्रभावित करने का काम करता है, culture को भविष्य भी देता है। तो मुझे नहीं लगता है कि अब इसमें कहीं से भी आपको कंफ्यूजन है कि media और culture का क्या अंतर संबंध है। What is the relation between culture and the media? The concept is crystal clear in front of you. If you have still a confusion or the problem, you can put it in the comment box and I will take that thing and I will try to answer in my next video. And I hope that you have enjoyed this whole session, and if you have really enjoyed, then put your comment, like the channel and subscribe to the channel. मिलते हैं इसी तरह से किसी दमदार विषय के साथ फिर से, तब तक के लिए धन्यवाद।